Bharat में हमारे प्रसारण का आनंद आप ले सकते हैं रात 9 बजे से शॉर्ट वेव 11,655 किलोहर्ट्ज़ पर। सजीव प्रसारण का आनंद आप हमारी वेबसाइट nhk.jp/hindi पर जाकर भी ले सकते हैं। सुनते रहिए NHK world Japan. 1 अप्रैल की इस सभा में देश विदेश के समाचार लेकर वरुण तोमर के साथ मैं हूं चिन्मय दीक्षित। रूस के रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि यूक्रेन के पूर्वी शहर मारियोपोल से पश्चिमोत्तर में ज़पोरिजिया पलायन के लिए शुक्रवार से एक मानवीय मार्ग शुरू किया जाएगा। मारियोपोल पर रूसी हमले जारी हैं। मंत्रालय ने बृहस्पतिवार को घोषणा की कि फ्रांस के राष्ट्रपति इमानुएल मैक्रों और जर्मनी के चांसलर ओलाफ शोल्ज द्वारा रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से अनुरोध किए जाने के पश्चात ये निर्णय लिया गया है। रूस ने कहा कि संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायुक्त कार्यालय और अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति भी इस मार्ग के उद्घाटन में शामिल रहेंगे। अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति ने बताया कि उनके दल नागरिकों को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए मारियोपोल जा रहे थे। इस बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने मारियोपोल की स्थिति के लिए रूस की आलोचना की है। बेल्जियम की संसद में बृहस्पतिवार को दिए एक ऑनलाइन संबोधन में ज़ेलेंस्की ने कहा कि रूसी सेना द्वारा मारियोपोल की ओर जाने वाले सभी मार्गों को बंद करने के बाद पिछले 3 सप्ताह से अधिक समय से ये शहर पूरी तरह से रूसी घेराबंदी में है। उन्होंने कहा कि इस शहर में कुछ नहीं है, न पानी, न भोजन, न दवाएं और न ही कोई जीवन। वहां जीवन यापन के लिए आवश्यक कुछ नहीं बचा है। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार उच्चायुक्त कार्यालय का कहना है कि यूक्रेन पर रूसी आक्रमण में अब तक 1232 नागरिक मारे गए हैं। इन आंकड़ों में 112 बच्चे भी शामिल हैं। कार्यालय ने बृहस्पतिवार को 24 फरवरी से 30 मार्च के बीच नागरिकों की मृत्यु की पुष्टि के ताज़ा आंकड़े जारी किए। कार्यालय के अनुसार यूक्रेन के पूर्वी क्षेत्र दोनिएत्स्क और लुहांस्क में 404 लोगों के मारे जाने की पुष्टि हुई। कीव, हार्कोव, चेर्निहीव, खेरसोन और अन्य क्षेत्रों में 828 लोग मारे गए। कार्यालय के अनुसार 1935 नागरिक घायल हुए। मानवाधिकार कार्यालय ने बताया कि अधिकांश मौतें व्यापक क्षेत्र पर असर करने वाले विध्वंसक हथियारों के प्रयोग से हुई हैं, जिनमें भारी गोलाबारी और कई रॉकेट एक साथ दागने वाली प्रणाली तथा मिसाइलें और हवाई हमले भी शामिल हैं।
कार्यालय का कहना है कि वास्तविक आंकड़े इससे कहीं अधिक हैं, क्योंकि इनमें दक्षिण पूर्वी शहर मारियोपोल और रूसी सेना के घमासान हमले झेल रहे अन्य क्षेत्रों से मिले अपुष्ट आंकड़े शामिल नहीं किए गए हैं। जापान सरकार ने यूक्रेनी शरणार्थियों को देश में बसाने हेतु आरंभिक सहायता प्रदान करने का दायित्व एक संगठन को सौंपने का निर्णय लिया है। ये संगठन शरणार्थियों को आवास तथा अन्य मदद प्रदान कर रही स्थानीय नगरपालिकाओं और कंपनियों से मिलवाने में मध्यस्थ की भूमिका निभाएगा। यूक्रेनी शरणार्थियों को शरण देने के लिए शुक्रवार को हुई दूसरी सरकारी बैठक में ये निर्णय लिया गया। मुख्य कैबिनेट सचिव मात्सुनो हिरोकाजू, विदेश मंत्री हायाशी योशिमासा और अन्य अधिकारी बैठक में शामिल थे। बैठक में निर्णय लिया गया कि यूक्रेनी लोगों के जापान में प्रवेश पर एशियाई जन कल्याण एवं शिक्षण संगठन उन्हें आवास, नकदी और अन्य आवश्यक सामग्री उपलब्ध करवाएगा। ये संगठन शरणार्थियों को जापान में बसाने के लिए आवश्यक सहायता प्रदान करने में दक्ष है। संगठन नगरपालिकाओं और व्यापारियों द्वारा दी जा रही विभिन्न प्रकार की सहायता को सूचीबद्ध करेगा। साथ ही ये शरणार्थियों के अनुरोध भी पूरे करने के प्रयास करेगा ताकि वे जापानी जीवन शैली सरलता से अपना सकें।
ये समाचार NHK world Japan की हिंदी सेवा से प्रसारित किए जा रहे हैं।
जापान के अर्थमंत्री हागिउदा कोइची ने दोहराया है कि देश रूस के सुदूर पूर्व में तेल और प्राकृतिक गैस परियोजनाओं से पीछे नहीं हटेगा। उनका कहना है कि ये परियोजनाएं ऊर्जा आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक हैं। उन्होंने शुक्रवार को संवाददाताओं से कहा, जापान की दोनों परियोजनाओं में हिस्सेदारी है और इनके माध्यम से उसने दीर्घावधि ऊर्जा आपूर्ति सुनिश्चित की है। ये परियोजनाएं देश को बाजार भाव से कम कीमत में ऊर्जा प्रदान करती हैं और ऊर्जा की बढ़ती लागत ने इनका महत्व और भी बढ़ा दिया है। हागिउदा ने ये भी कहा कि जापान अपने कच्चे तेल का लगभग 90% पश्चिम एशिया से आयात करता है और सखालिन 1 परियोजना उस क्षेत्र से इतर ऊर्जा का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। उन्होंने बताया कि तरलीकृत प्राकृतिक गैस यानी LNG के जापान के आयात में सखालिन 2 परियोजना की हिस्सेदारी लगभग 9% है। उन्होंने कहा कि जापान रूसी आर्कटिक में एक और LNG विकास परियोजना से पीछे नहीं हटेगा।
अफगानिस्तान पर चीन की मेजबानी में आयोजित एक बैठक में प्रतिनिधियों ने पुष्टि की है कि वे युद्धग्रस्त राष्ट्र के लिए मानवीय सहायता जारी रखेंगे। उन्होंने तालिबान के एक वरिष्ठ अधिकारी से भी मुलाकात की। चीन, रूस, पाकिस्तान, ईरान और 3 अन्य देशों के प्रतिनिधि बृहस्पतिवार को चीन के अंदरूनी प्रांत आनुई में एकत्र हुए। इनमें चीन के विदेश मंत्री वांग यी और रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव शामिल थे। चीनी विदेश मंत्रालय के अनुसार राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने एक लिखित संदेश में कहा कि चीन अफगानिस्तान की शांति, स्थिरता और विकास के लक्ष्य का समर्थन करने के लिए प्रतिबद्ध है। प्रतिनिधियों ने अफगानिस्तान पर शासन करने के तालिबान के प्रयासों को व्यापक तौर पर मान्यता प्रदान की। तालिबान ने पिछले वर्ष अगस्त में देश पर फिर से नियंत्रण कर लिया था। अधिकारियों ने अफगानिस्तान में गंभीर मानवीय संकट के बारे में भी चिंता व्यक्त करते हुए राहत प्रदान करने हेतु सहायता जारी रखने पर सहमति व्यक्त की।
और अब अंत में आज के मुख्य समाचार एक बार फिर। रूस के रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि यूक्रेन के पूर्वी शहर मारियोपोल से पश्चिमोत्तर में ज़पोरिजिया पलायन के लिए शुक्रवार से एक मानवीय मार्ग शुरू किया जाएगा। ये घोषणा बृहस्पतिवार को फ्रांस के राष्ट्रपति इमानुएल मैक्रों और जर्मनी के चांसलर ओलाफ शोल्ज द्वारा रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से अनुरोध किए जाने के पश्चात ली गई। रूस ने कहा कि संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायुक्त कार्यालय और अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति भी इस मार्ग के उद्घाटन में शामिल रहेंगे। अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति के अनुसार उनके दल नागरिकों को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए मारियोपोल जा रहे थे। इस बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने मारियोपोल की स्थिति के लिए रूस की आलोचना की है। उन्होंने कहा कि इस शहर में कुछ नहीं है, न पानी, न भोजन, न दवाएं और न ही कोई जीवन। वहां जीवन यापन के लिए आवश्यक कुछ नहीं बचा है। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार उच्चायुक्त कार्यालय के अनुसार यूक्रेन पर रूसी आक्रमण में अब तक 1232 नागरिक मारे गए हैं। इन आंकड़ों में 112 बच्चे भी शामिल हैं। कार्यालय का कहना है कि वास्तविक आंकड़े इससे कहीं अधिक हैं, क्योंकि इनमें दक्षिण पूर्वी शहर मारियोपोल और रूसी सेना के घमासान हमले झेल रहे अन्य क्षेत्रों से मिले अपुष्ट आंकड़े शामिल नहीं किए गए हैं। जापान सरकार ने यूक्रेनी शरणार्थियों को देश में बसाने के लिए आरंभिक सहायता प्रदान करने का दायित्व एक संगठन को सौंपने का निर्णय लिया है। ये संगठन शरणार्थियों को आवास और अन्य मदद प्रदान कर रही स्थानीय नगरपालिकाओं और कंपनियों से मिलवाने में मध्यस्थ की भूमिका निभाएगा। इसी के साथ समाचारों का ये अंक समाप्त होता है।